और इन नौ पेपरों के अंदर टोटल 55 क्वेश्चंस पूछे गए, on an average 6 question per paper. जैसे क्वेश्चन एग्जाम में आते थे वैसे ही आते हैं और वैसे ही आते रहेंगे। तो आप अच्छे से पढ़ के जाना पेज नंबर 7, इससे एग्जाम में एक क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। इस बार उम्मीद है कि लाइकेन से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाए। मिशन सक्सेस 2022 के इस video में मैं रमेश मावर, फैकल्टी बायोलॉजी ALLEN, आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको गौरव सर और मोहित सर ने स्कोर 360 आउट ऑफ 360 वाले video में बताया था कि टाइम के साथ में हम आपके सामने टॉपिक एनालिसिस लेकर के आएंगे, और आज इसी सीक्वेंस में मैं आपके सामने जो टॉपिक लेकर के आया हूं बच्चों, वो टॉपिक है plant diversity. Plant diversity topic में एनसीईआरटी के तीन चैप्टर को कवर किया गया है। ये तीन चैप्टर हैं बच्चों। पहला चैप्टर है लिविंग वर्ल्ड, दूसरा चैप्टर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और तीसरा चैप्टर है प्लांट किंगडम। आपको याद हो तो सर ने आपको अपने video में एक वेटेज चार्ट दिया था। इस वेटेज चार्ट की हायरार्की में फिफ्थ पोजीशन पर Plant Diversity topic आता है। इस Plant Diversity topic से पिछले छह सालों के अंदर नौ पेपर हुए और इन नौ पेपरों के अंदर टोटल 55 क्वेश्चंस पूछे गए, on an average 6 question per paper. अब ये तब देखने की कोशिश करते हैं कि इन तीनों चैप्टरों से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन का वेटेज क्या रहा है। तो आप देखिए पास्ट सिक्स इयर्स में लिविंग वर्ल्ड से एट, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन से 27 और प्लांट किंगडम से 20। तो इस एनालिसिस की शुरुआत बच्चों यहीं से हो गई कि इन तीनों चैप्टर में हमें सबसे ज़्यादा जो चैप्टर पढ़ना है वो है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और उसके बाद प्लांट किंगडम। ये भी बताऊंगा आपको कि इन चैप्टर में आपको क्या-क्या पढ़ना है। अपना एनालिसिस और स्मूथ हो जाएगा बच्चों अगर हमें यह पता चल जाए कि इन चैप्टरों से किस टाइप के क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो देखिए बच्चों, single line question, direct theoretical 26, match the column 5 question, correct incorrect 19 question और कंसेप्चुअल 5। तो इस स्लाइड से एक चीज तो कंफर्म हो जाती है कि इस पार्ट में थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चन का नंबर बहुत कम होता है। अब एक एक करके अपन चैप्टर लेते हैं और ये देखते हैं कि उसमें अपने को क्या पढ़ना है। सर ने जैसा कि आपको बताया था पढ़ना सब है, लेकिन जो मैं आपको बताऊंगा उन्हें आपको ज़्यादा अच्छी तरीके से पढ़ना है। चैप्टर फर्स्ट है लिविंग वर्ल्ड। लिविंग वर्ल्ड को मोटे तौर पर मैंने तीन कैटेगरी में कैटेगराइज किया है। स्टार्टिंग के पांच पेजेस में कैरेक्टर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, चार कैरेक्टर दे रखे हैं, ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, मेटाबॉलिज्म और कॉन्शियसनेस। बच्चों पिछले छह सालों में यहां से एग्जामिनेशन में कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया। जैसा कि आपको याद हो तो सोनी सर और कुमार सर ने बोला था जैसे क्वेश्चन एग्जाम में आते थे वैसे ही आते हैं और वैसे ही आते रहेंगे। तो उम्मीद है कैरेक्टर ऑफ लिविंग से कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में नहीं मिलेगा। एक सिंगल रीडिंग लगा के छोड़ दें क्योंकि यही कैरेक्टर आपको आगे बायोलॉजी की डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस में मिलेंगे।
टेक्सोनॉमी कैटेगरी में आपको यह बता दूं, टेक्सोनॉमी कैटेगरी में स्पीशीज और जीनस के पैराग्राफ को अच्छे से पढ़ना है। कैरेक्टर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और टेक्सोनॉमी कैटेगरी के बीच में आईसीबीएन के रूल्स दे रखे हैं बच्चों। इन आईसीबीएन के रूल को आप अच्छे से पढ़ के जाना, पेज नंबर 7, इससे एग्जाम में एक क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। टेक्सोनॉमी कैटेगरी में स्पीशीज जीनस के साथ पेज नंबर 11 पर एक टेबल दे रखी है जिसमें 4 ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन दिया है, मैंगो, वीट, ह्यूमन और हाउस फ्लाई। इसको आप अच्छे से करके जाएंगे। इस पूरे चैप्टर में सबसे ज्यादा क्वेश्चन टैक्सोनॉमिक एड से पूछे गए हैं, तो इसको आप ज्यादा अच्छे से तैयार से तरीके से तैयार करेंगे। अब बात करते हैं बच्चों सेकंड चैप्टर की, वो है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में kingdom Monera, Protista, fungi, virus, viroid, prion, lichen, mycorrhiza दिए गए हैं। इस चैप्टर की शुरुआत होती है आर एच विटेकर के 5 किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम में। तो पेज नंबर 19 पर आर एच विटेकर की एक टेबल दे रखी है, उस टेबल को अच्छे से देख करके जाना, उससे क्वेश्चन आने की संभावना है। इस पूरे चैप्टर में सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वो किंगडम मोनेरा से पूछे गए हैं, तकरीबन 13 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो किंगडम मोनेरा को बहुत अच्छे से पढ़ना है। Structure of eubacteria, cyanobacteria, mycoplasma, archaebacteria और एल एन के मॉड्यूल के अंदर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ बैक्टीरिया भी दे रखी है, उससे अच्छे से पढ़ना। बच्चों मैं यहाँ पर मोनेरा के सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस का जिक्र कर रहा हूं जो मेरे पार्ट को बिलोंग करते हैं। बाकी के क्वेश्चन जैसे फिजियोलॉजी में भी बैक्टीरिया है, आप इकोलॉजी में भी बैक्टीरिया पढ़ेंगे, M H microbes in human welfare में भी बैक्टीरिया है, इनके क्वेश्चन आपको जब रेस्पेक्टेड टॉपिक के एनालिसिस आएंगे तब बताएंगे। मेरे पार्ट से आपको स्ट्रक्चर ऑफ यूबैक्टीरिया, इसके अलावा पेज नंबर 128, 129 एनसीईआरटी में वो भी आप अच्छे से पढ़ करके जाएंगे तो आपसे मैक्सिमम क्वेश्चन इसके हो जाएंगे। प्रोटिस्टा और फंजाई से इंडिविजुअल क्वेश्चन बहुत कम आए हैं। इस चैप्टर से सबसे ज्यादा क्वेश्चन मिक्स कैटेगरी के क्वेश्चन आते हैं। एक चीज हमने जो एनालिसिस में निकाली है वो ये कि कभी भी अदर चैप्टर की मिक्सिंग किसी क्वेश्चन में नहीं की गई। जैसे मिक्स क्वेश्चन आएंगे तो इसी चैप्टर के कंटेंट के मिक्स क्वेश्चन आएंगे। तो प्रोटिस्टा फंजाई की एक एक सिंगल रीडिंग लगा लें <clears throat> जिससे आप अच्छी तरीके से मिक्स क्वेश्चन को कर पाएंगे। इस चैप्टर में दूसरा जो सबसे बड़ा कंटेंट है वो है वायरस, वायरॉइड एंड प्रियोन्स। पिछले 6 सालों के 9 पेपर के अंदर तकरीबन 7 क्वेश्चन वायरस, वायरॉइड, प्रियोन से पूछे गए। इसमें लाइकेन अच्छे से पढ़ के जाना, इस बार उम्मीद है कि लाइकेन से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब बात करते हैं चैप्टर थर्ड की, वो है प्लांट किंगडम। प्लांट किंगडम में एल्गी, ब्रायो, टेरिडो, जिम्नो और एंजो दिए गए। इसमें सबसे पहले एल्गी। एल्गी में पेज नंबर 30 पर आइसोगेमी, एनाइसोगेमी, उगेमी के एग्जाम्पल दिए गए हैं। इन्हें अच्छे से याद करके जाना, पिछले सालों में काफ़ी क्वेश्चन आए हैं और आगे भी आने की संभावना है। इसके अलावा पेज नंबर 33 पर एक टेबल दे रखी है क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, रोडोफाइसी की। उस टेबल को अच्छे से पढ़ करके जाना, उससे भी एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना सबसे ज्यादा है। ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म के लाइफ साइकिल को कंपैरेटिव वे में पढ़ना है। कंपैरेटिवली वे में पढ़ने का मतलब यह है कि यह पता होना चाहिए किसका स्पोरोफाइट इंडिपेंडेंट है, किसका गैमेटोफाइट डिपेंडेंट है। स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट से ही कंसेप्चुअल क्वेश्चन बनने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। Plant Diversity topic की जान होती है इसके एग्जाम्पल, इसलिए एनसीईआरटी में जितने भी एग्जाम्पल दिए गए हैं इन सारे एग्जाम्पल को आपको अच्छी तरीके से करना है। सिर्फ एनसीईआरटी के एग्जाम्पल कर लेंगे तो चलेगा, उसके बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। उम्मीद है कि टेरिडोफाइटा में हेट्रोस्पोरी के एग्जाम्पल आने की पूरी संभावना है। एंजियोस्पर्म के बारे में मैं कोई बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि एंजियोस्पर्म का जब एनालिसिस आपके सामने आएगा उस टाइम डिटेल में आपसे बात हो जाएगी। बच्चों, पिछले छः सालों के अंदर जो नौ पेपर हुए उनमें इस पार्ट से डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन कोई नहीं आया है, लेकिन उम्मीद है कि डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन कभी भी आ सकते हैं। तो चैप्टर नंबर थ्री में जितने भी डायग्राम दिए गए हैं इनकी लेबलिंग और आइडेंटिफिकेशन ये दोनों आपका क्लियर होना चाहिए। आई होप कि जो एनालिसिस मैंने आपके सामने रखा है ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा। Thank you very much, wish you all the best for your examination. Thank you.